हाई फ्रेंड्स तो आज हम लोग आएं गांधी मैदान के डिजली लैंड मेला और सरस मेला तो आज हम लोग सरस मेला घुमते हैं तो इसका इंट्री चार्ष 20 रूपीज है 20 रूपीज का टिकेट लेने के बाद ही अंदर आप लोग को इंट्री मिलेगा तो हम लोग ने 20 का मेला का अंदर हम लोग आ चुके हैं तो यह हम लोग का सबसे आगे यह फ्रांट है आगे जो देखरी वह फोटो शुट के लिए आप लोग फोटो सुट करवा सकते यहां फिर चलिए अब इधर चलते हैं ति यह काड़े आल्ले हैं फिर इधर आपको फ्रांट वही मिल जागा खाने पीने का चीज बच्चों लोग के लिए यहां पर आपको बहुत तरह के चीजें मिलेंगी खरीदने को खरीद सकते हैं आप लोग तो यहां पर अभी यह का प्लेट यह सब सूट जो है 50 रुपीज का सेल लगा हुआ था विंटर कलेक्शन था यह शार है तो यहा को मिलेंगे यहां तक आप लोग का नजर जा रहा है वहां तक मैं क्या ही बताओ आप लोग विजिट करें डिजली लैंड मेला और खुती देखें क्या क्या मिल रहा है यहां बच्चों से लेकर बड़ों तक का हर चीज मिल रहा है आप किचन का भी समान ले सकते हैं मैंने शूर्द दिया नब्बेट रूपय परे दे रहे तो मैंने चेक किया फिर उसके बाद ँरहने दी तो आप लोगों में दिखा दिते ही कि वahा tortured गास्ता कलेक्षन था तो मैं कुछ आप लोगे नीचे कोई 100 का नीचे नहीं था कि आपको 100 का नीचे मिल जाएगा 100 प्लस यह थे सारे प्राइज तो चलते हैं तो यहां फिर से मैं आप लोगों को जैकेर का क्लेक्षन दिखा रही हूं 500 से लेकर 1500 तक का यहां पर था तो यह जो अब आफे जो लाइन से आपको दीखे रहें यह सारे 600 की है कलेक्षन है और और ओर धिखाडि हमें तक हर प्रैस में यहां पर है कब स्टार्टिंग 500 से होता है यहां पर फिर यहां पर यहर्डिंग से कुछ क्लेक्षन से सारे पर पेर्स थे फिर इसके बाद यह बैसलेट थे यह भी हंडर रुपीज नहीं थे यह हर प्राइज में थे यह सारे यह यह सब तो आपको यहां पर यह यह जैवलरी यह सब मिल सकते हैं ज्वैलरी महल सब का नाम था तो चलिए फिर लोग आगया आगया अब यह देखिए यहां पर हर तरह के जूले हैं बच्चों लोग के लिए तो यह कारवाले जूले हैं बच्चों लोग के लिए हैं फिर उसके बाद यहां पर बड़े बड़े जूले भी हैं जैसे यह आप यहां पर आप लोग को घुमते घुमते अगर भूख लग जाएगा तो खाने पीने का चीज का आइटम भी है यहां पर हर तरह का तो पहले चरी आप लोग जूले देख लेते हैं कैसे कैसे जूले हैं यहां पर डिजली लैंड मेला में तो यह एक जूला है जो भी मैं आप लोग को दिखाए थी पीछे आप लोग जो जूला देख रहे हैं वो भी बड़े लोग जूल सकते हैं आगे देखे होट पिज्जा बर्गर और क्या है यह सब आपको यहां पर मिलेंगे चीश पिज्जा यह सब मिलेंगे और आगे और चलते हैं और क्या है खानी की चीश तो यहां पर आपको आलू पनीर टिकी चार्टिंग लेंगे तो आप लोग यहां आए और इंजुआए यहां पर आप लोग यहां पर कुछ आइटम्स मिले हैं। रिल्स लीज थे पर देख रहे हैं यहां पर आहँ नामaren हे यह नाम लिखने वाला का इसक हैं, यह दिल वाले जो देख रहे हैं couple's names यह 300 रुपे पर थे 300 में आपको मिलेंगे नाम लिख कर यह लगड़ी के थे सारे फिर यहां जैकेट का सेल लगा था 350 रुपेज था यह सारे कुछ अलग-अलग range के थे यह कुछ 600 के, 700 के थे यह सारे यह सारे लेडिश वेटर थे बहुत सारे जैकेट यह सब का कलेक्शन लगा हुआ था सब का प्राइज 500, 300 लमसम सब यही प्राइज में थे सारे जैकेट और यह सारे जैकेट का कलेक्शन है डिजिलेंड मेला का तो यह सारे कलेक्शन है यहां अगया फाइबार है यह 286 अप को यह नहीं मिलेगा तो यह आप सिंगल पर लेना चाहते हैं तो यह लेकि यह कूले नहीं यह ओन्हार को संगल मिलेंगे बाकि यह भेंखा रहें यह उताएड़से वता आप यहां आपको टी कप मिलेंगे यह सारे टी कप का आपको डिजाइन था कलेक्शन था भाईया भी निकाल ही रहे थे फिर आगे इधर देख लेते हैं यह सारे फाइवर के प्लेट थे कप थे कॉफी मग थे बहुत सारे आइटम्स थे आप लोग आए और देखें तो अब हम लो कैसा लगा कॉमेंट करके जरू बताएगा मैं जितना हो सके मुद्ना कभर की आप लोगों दिखाई हूं कि डिजलेंड मेला में क्या क्या है तो यह पीछ देख रहें कास्मीरी वलेन बजार में भी सेम टु सेम यही सारे तो यही सारे विंटर विंटर सीजन के क्लेक्शन ह आप लोग आएं विजिसट करें डिजनी लैंड मेला घुमें और कस्मीरी उलिन बजार घुमें और शॉपिंग करें तो आप लोग को मैं आप लोगो दिखा दी कि क्या क्या मिलते हैं तो अब मैं यह जा रही हूं वापस ताप लोग को यह ब्लॉग कैसे लगा कॉमेंन्ट क के लिये बाइ बाइ बाइ